Rinki Rani recipe में आप सबका स्वागत है और आज हम बनाएँगे mansun के लिए एक ऐसा लाजवाब नाश्ता जो आप मिनटों में बनाएँगे और mahinon खाएँगे। ये mansun में बहुत ही अच्छा लगता है और चाय के समय इसे हम जो है खा करके चाय के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं आज की majedaar recipe।
इस स्नैक्स को बनाने के लिए मैंने लाल चने का यूज़ किया है। यहाँ पर एक कप लाल चना बाउल में लिया है और एक कप चना और लेंगे। इसे हमें भिगोना नहीं है, ऐसा नहीं है कि इसे चार छः घंटा पहले ही भिगो दें। और इसे जो है हमें बनाते समय तुरंत ही पानी से धो करके जब तक हम मसाला तैयार करेंगे उतने देर ही इसे पानी में सोक करना है। ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता है। ये बनता तो मिनटों में है, लेकिन आप इसे mahinon यूज कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक सूखा मसाला बनाएंगे। एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच साबुत जीरा, एक चम्मच सौंफ और साथ में एक तेज़ पत्ता और दो लाल मिर्च। इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है जब तक इसमें खुशबू ना आ जाए। खुशबू आएगा तो इस मसाले का कलर भी चेंज हो जाएगा। देखिए इस तरह से मसालों को भूनते हुए लो मीडियम फ्लेम पर हमें इसे ड्राई रोस्ट कर लेना है और एक बर्तन निकाल कर ठंडा कर लेना है। उसी कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे और फिर जो है तेल गर्म होने पर इसमें जो डालेंगे एक तेज पत्ता और साथ में दो साबुत लाल मिर्चें। आप चाहें तो मिर्चें कम बेसी कर सकते हैं। और साथ में एक चम्मच, छोटा चम्मच से जीरा डालेंगे और एक पिंच हींग। ये नाश्ता बहुत चटपटा होता है और चटपटा होने के चलते mansun में बहुत ही टेस्टी लगता है। और साथ में दो मीडियम साइज़ की प्याज स्लाइस में काटी हुई यहाँ पर यूज किया है। इसको लो मीडियम फ्लेम पर लाइट ब्राउन होने तक भुनेंगे। और ये जो पानी में भिगोए हैं चना को, तुरंत का तुरंत उसे इसमें जो है अच्छे से साफ़ करके धो करके इसमें डाल देंगे। देखिए अब चना अच्छे से भीगा नहीं है, तुरंत का तुरंत भिगाया गया है। इससे ये क्रंची रहेगा और जल्दी ख़राब भी नहीं होगा। इसे इस तरह से भूनते हुए हमको पकाना है। और इधर मसाला ठंडा हो गया है, इसका जो है हमें दरदरा पाउडर तैयार करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पर पाउडर तैयार कर लिया और दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब जार में डालेंगे दो मीडियम साइज़ का प्याज रफली चॉप और पंद्रह सोलह लहसुन की कलियाँ तीन हरी मिर्चें, इसका भी हमको दरदरा पेस्ट तैयार करना है। एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। और इधर चने को भी हमको चलाते रहना है जिससे जले नहीं एक साइड से। ये देखिए पेस्ट तैयार हो गया है और इसे जो है मसाले में हमको इस तरह से ऐड कर देना है। ये देखिए, ये जब प्याज का कच्चापन मर जाए तब इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला। इसको भी अच्छे से भूनना है, पकाना है चने के साथ। और अब इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। इस चने को थोड़ा चटपटा ही बनाते हैं। और एक चम्मच यहाँ पर अमचूर पाउडर यूज़ किए हैं। और साथ में डालेंगे ये सूखा भुना हुआ जो मसाला तैयार किया है दरदरा पाउडर, उसको जो है इसके साथ ऐड कर देना है। और इसे अच्छे से चलाते हुए लो मीडियम फ्लेम पर पकाना है। इस बात का ध्यान रखना है कि नीचे से जले नहीं, लो मीडियम फ्लेम पर ही इसे हमें पकाना है। और देखिए इस तरह से थोड़ा सा जब चना सॉफ्ट होने लगे, एकदम से फूटेगा नहीं, इस बात का ध्यान रखना है क्योंकि ये चना भिगोया हुआ नहीं है। अगर भिगोया हुआ रहेगा तो इसे आप स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। ये देखिए हमारा ये डिश बन के तैयार हो चुका है। इसे हम एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे और ठंडा होने पर इसे एयर टाइट कंटेनर में हम सेव करके महीनों तक फ्रिज में रख सकते हैं और चाय के समय थोड़ा थोड़ा सा इसे यूज करके चाय के टेस्ट को हम बढ़ा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता है। mansun में बना करके हम जो है इसे अपने परिवार के साथ एंजॉय कर सकते हैं और हमें कोई टेंशन नहीं रहता है कि ये ख़राब हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि हमें जो है इसे रखने में कोई दिक्कत होती है।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे आने वाली वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।